राम राम भाई सारा ने। सागरधनखड़ में एक नई बात और शामी आई है। सुशीलकुमार पे दिल्ली पुलिस ने एक लाख रुपये का इनाम रखा है भाई। सुशीलकुमार शुरू से लेके ईब तक इस मामला में फरार है और कहीं न कहीं उसकी गलती है इसके अंदर, क्योंकि देश का एक खिलाड़ी जब ऐसा कोई कदम उठाता है तो बहुत बुरा लगता है और पूरे देश को लगता है। तो अब तक इस मामले में फरार है और एक उसका सहयोगी जो है उसके ऊपर भी दिल्ली पुलिस ने इनाम रखा है। तो एक खिलाड़ी की मृत्यु, एक खिलाड़ी के मैं कहूँगी हत्याकांड की साजिश एक खिलाड़ी के द्वारा की जाने की जाना, बहुत सारे गैंगस्टरों से आ, मतलब सुशीलकुमार के लिंक भी है और इस चीज़ का पता मतलब उनकी जो उनके सहयोगियों का जो फ़ोन है वो फोरेंसिक भेजा गया, उसके बाद वहाँ से जो रिपोर्ट आई वो कोर्ट गई, तो उन सभी चीज़ों का पता लगाया गया और अब तक सुशीलकुमार को दिल्ली पुलिस जो है वो नहीं पकड़ पाई है। उसके ऊपर इनाम रखा गया है दस रुपये सॉरी एक लाख रुपए का और पचास हज़ार रुपये का उसके सहयोगी के ऊपर रखा गया है। तो भाई आ, मतलब मैं तो कहूँगी कि देश के लिए आ, कितनी मैं कहूँगी कि निचले स्तर की ये बात है कि एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी के ए, मतलब मौत की साजिश का मौत की साजिश करता है, उसकी उसको मारने की साजिश करता है। तो सबसे बड़ी विडंबना तो आज हमारे देश की यही है। इंसानियत तार तार यहाँ पर होती हुई दिखाई दे रही है। पर्सनल रंजिश कहो या फिर कहीं मेरे से आगे ना निकल जाए ये कहो, वो तो खैर पकड़ने के बाद ही पता चलेगा क्या मामला था क्या मुद्दा था। लेकिन बात सिर्फ इतनी सी है कि इतना बड़ा खिलाड़ी होने के बाद, इतना बड़ा रेसलर होने के बाद, ओलंपियन होने के बाद भी भाग रहा है और पुलिस उसको पकड़ने में जुटी हुई है। तो जैसे ही कोई नई जानकारी आती है तो देखते हैं क्या कुछ रहेगा आगे इस मामले में। मैं सिर्फ बोली इसलिए कि ये एक मतलब आज मुद्दा बन चुका है हमारे भारत के लिए और पूरी मैं कहूँगी कि हमारे खिलाड़ियों के लिए कि जो जो आगे जाता है, शायद ही मतलब इस मुद्दे के बाद शायद ही कोई माँ अपने बेटे को अखाड़े में भेजे, किसी स्टेडियम में भेजे, क्योंकि उस माँ के आंसू, उस मामा के आंसू मैंने एक वीडियो में देखे हैं और देखने के बाद मैंने इसके ऊपर बोलने की कोशिश की है। तो भाई देखते हैं क्या कुछ रहेगा। जय हिंद, जय भारत।